हेलो एन नमस्कार दोस्तो आप सभी लोग काफी अच्छे होंगे और आप सभी लोगों की डियोलेलबी की तियारी काफी अच्छी जिल रही होगी दोस्तो दिस इस दा सेकेंड पार्ट ओवर स्रीज जहां पर हम लोग टोफ फिफ्टी हमसे क्यूंज की बात कर रहे हैं तो लास्ट वीडियो के अंदर हमने देखा था 50 MSCQS हमने किस तरीक से सोल्व किये इस वीडियो में हम अगले 50 MSCQS को सोल्व करेंगे तो इस इस और फिफ्टी वन ठीक है जो बच्छे चैनल पर पहली बार आए हैं वो सब्स्राइब कर सकते हैं इसा ही अच्छा च्छा कंटेंट आपके लोग अंटरंसे के लिए इस चैनल बार आपको मिलता रहेगा तो चेर्मन उफ सेंट्रल 7th पे कमिशन इंडिया वाज तो इस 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 दी आंसर ओफ अशो कुमार मातौर तो इस इस दी राइट आंसर ठीक है आपको पता होना चाहिए कि किस केस में we don't follow the principle of equality जो कि आर्टिकल 14 के अंदर हमको दिया जाता है जब प्रेसिडेंट और गवर्नर्स की बात आती है तो इनको certain privileges मिले जाते हैं तो इवन दो कुछ लोग सब एंपीज होते हैं जिनको भी privileges मिलते हैं ठीक है बट यहां पर option में हमें क्या माख करना है प्रेसिडेंट और गवर्नर्स उसके बाद next question है अगर आपको किसी question में डाव लगता है यू कन क्रोश चेक प्रेस्ट और आपको किसी गृट। है you can cross check it on on the google basically now coming on to this question when the office of both president and vice president is vacant तो उनका function को रिश्चार्ज करता है we know it is the chief justice of India जब chief justice भी नहीं होते है तिन the senior most judge of the supreme court इस तरीक से ठीक है now 56 parliament and the state legislature in India can declare a seat vacant तो इसमें basically किते दिन का होता है 60 दिन का ठीक यह factual question से आपको याद करने होते हैं और आप देखो कि ऐसे question यूने previous year में पूछे हैं तो इनको पूछने का scope है and you know questions काफी जादा repeat हो जाते है questions repeat so that is why it is important to solve the previous year questions मैं आपको कहां से कहां तक करा रहा हूं 2003 से लेकर के 2021 तक के questions मैं आपको इस चैनल पर करा दूँगा एक्जाम से पहले ठीक है so which country among the following is the first country in Europe to guarantee the animal rights in its constitution the answer is Germany कोठारी Commission relates to आपको बताना है कोठारी Commission की चीज़ से रिलेट करता है that is education आपको बताना है 59 ठीक है इसको आप यहां से लिख लो यहां से start होता है question permission to vote in India by postal wallet is given to and so basically I am leaving this question here and आपको इस question को अच्छे से search करना है और इसका answer मेरे को आपको कहां पर बताना है comment में बताना है ठीक है comment the answer below देखते हैं कितने बच्चेस को कर पाते हैं इसको बेसिकलिए आपको थोड़ी मेहनत लगने वाली है इसको दूनने के लिए आपको comment में मेरे को इसका answer बताना है ठीक now coming on to another question that is 60 the concept of PIL हमने पाइनियर का पाइनियर को ने विच जच पीन भगवती अब बैसिकलिए कहां से किस देश हमने इंडिया ने उठाया है बैसिकलि यूएस ठीक है now coming on to 61 right to property was removed from the list of FR ठीक है तो fundamental rights की रिट से कब आद आ दिया गया था in the tenure of the चरन सिंह राजीव गांधी the answer is मौरारजी देसाई एक आप से पूश सकते है year year is also important ठीक है now coming on to 62 the current strength of the लोग सभा एंड राज्य सभा इस्टो फ्रोजन अप टू आपको पता ना चाहिए कब तक इस पे लोग लगा हुआ है 2026 तक ठीक है now 63 petitioners to the supreme court of india under article 32 are subject to the rule of rest judicata except now थोड़ा tough question है and the answer is the base corpus rest judicata is basically the concept of cpc civil procedure court आप शायद entrance level पर उतना नहीं जानते होंगे तो आप इसको as याद भी कर सकते हैं और आप simply google पर search color as judicata ठीक है बहुत शोट में rest judicata explain करना possible नहीं है so I'm not explaining it here 64 which of the following fundamental right guaranteed by the constitution of india cannot be suspended अब आपको पता होना चाहिए तो आपको यह पता होना चाहिए कि कौन से constitutional amendment से यह हुआ है कि आप इनको amend ही नहीं मलब हटाई नहीं सकते these are basically article 20 and 21 ठीक है अब आपको बताना है कि this is the right answer and now coming on to 65 which landmark judgment of the supreme court is going against sexual harassment of women at all बहुत ही जादा landmark judgment it is Vishakha versus state of Rajasthan फिर आता है clemency of capital punishment is granted by 66 अपको बताना है it is by the president of India ठीक है this is the right answer उसके बाद आता है 67 to be tried under jubilant justice जो age क्या होनी चाहिए it is 18 ठीक है फिर आता है 68 hung parliament किसको बोलते हैं एक situation होती है hung parliament यह बिसिकलिए जब होती है जब किसी भी majority party के पास complete majority नहीं आती एपसोल्यूट अपसोल्यूट एपसोल्यूट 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 तो उसको बोल जाता है hung parliament इसमें राश्टे पती जी के पास discretion होता है अपनी चोईस का prime minister बनाने की जिनमें उनको लगता है कि who can basically from the stable government so the president uses his discretion to choose the prime minister so official language of the supreme court of india is everybody knows the answer it is the english then assertion reasoning question आता है ये काफी अच्छे questions होते हैं आपको prepared रहना इन सभी के लिए assertion क्या कहता है the constitution of india provides for the appointment of the governor for a period of five year ठीक है अब the governor holds office during the pleasure of the president हम को ये तो पता है कि ये प्रेसिडेंट पे ही governor hold करता है और हम ये भी पता है कि 5 साल तक है बट क्या इन दोनों का कोई संबंद है क्या ये इसका कोई reason है कि राश्ट्रे पती जी के pleasure पर इसका क्या मतलब होगा कि वो चैस कि वो 5 साल के लिए ही करेगा नो कोई संबंद ही नहीं है ना कोई reason ही नहीं बन रहा सो बिसिकली हम कह देंगे कि दोनों individually correct है बट आर इस नोटी correct explanation of a ठीक है now seventy one the principal bench of this see 80 is at principal bench आपको बताना है कहां पर established so it is new Delhi now 72 और यह आप से पूछ सकते हैं कि how many number of benches कि कितने benches हैं कहां कहां पर हैं ठीक है number of benches पूछ सकते हैं वह कहां कहां पर हैं वह आप से पूछ सकते हैं ठीक उसके बाद आपको बताना है seventy two first woman prime minister in the world was of uh सिफ इंडिया की निया पूरे दुनिया की पूसर आप से तो it is Sri Lanka now coming on to 74 in which police station was the F.I.R. relating to the assination of the Mahatma Gandhi registered काफी अच्छा and static question and this is Tuglaq ठीक है अब आता है seventy five which with which country does India share the longest border आपको बताना है कि कौन साथ देश है इसके साथ इंडिया का सबसे लंबा border शेयर के जाता इस बांगलादेश अब आता है seventy six अब अगर आप Supreme Court के किसी भी कर देते हैं इंडियमेंट का आप मानते हैं नियों तो क्या होता है कोट के आवेल ना जटेश कंटम्ट ओफ कोट देन आता है seventy seven who is responsible for the introduction of P.I.L. तो इस जिस्टिस पी अन बगवती ठीक है अब जिस्टिस पी अन बगवती से रेलेट जो भी हैं आपको याद रखने हैं इस बिसक्रीट लोंगे सर्विस जजज सर्विंग जज़ सुप्रीम कोट फ इंडिया ठीक है अपील आप खुद से पढ़ेंगे एन इसका आंसर क्या होगा इसका अंसर होगा मैंडेमस तो मैंडेमस इसू करी जाती है जब इंस्ट्रक्ट देता है कि आप अपनए ड्यूटि यूटी फो परफोर्म करो अगर आपकी कोई ड्यूटि है जो परफोर्म नहीं कर रहे तो पार्लियमेंट कमप्राइज्ज और यूट को अपर्लियमेंट किस किस से मिलकर के बनी होते है राष्डे पती जी लोकसभा और राच्यसभा दिस इस दिराइट आंसर नौ कमिंगान टो 82 चार्ज शीट इस साइंड बाइ चार्ज शीट नहीं होते जब पुलिस चार्ज शीट फाइल करती है इसको बिसिकले पुलिस रिपोर्ट बोलते हैं बाट लेमन की लेंगोज में बोल सकते हैं चार्ज शीट सो हम क्या बोलते हैं आई ओटिया इन्वेस्टिगेशन ओफिसर देन कमिंगान टो 83 चाइड लेबर इस प्रोहिबिटेट बाइवर कॉन्सिटूशन ठीक है सो कहां पर दिया गया है इट इस बिसिकली आटिकल 24 यह आपके फंडमेंटल राइट है ठीक है एफ आर नाव आइंड जोइंट सेशन होता है तो उसको कौन पर साइड करता है डिट इस दा स्पीकर ओफ ता लोक सबाटिक है मिनिमम एज ओफ मेंबर्शिप ओफ राज्यसभा इस यह इस इससे आपको पूस सकते हैं कि हूँ इस बैसिकली दा यंगेस्ट मेंबर ओफ दी राज्यसवा विस्ट यंगेस वन इस दी रागाव जड़ा ठीक है फ्रॉम दी पार्टी ओफ आम आदमी पार्टी सो मिनिमम एज ओ राज्यसभा मिनिमम एज ओफ लोकसभा मिनिमम एज फुर दी पॉइंटमेंट सो फॉर दी एलेक्शन ओफ दी प्रेसिदेंट और गवर्नर यह इस यह आपके क्वेस्टेंज जो हते हैं मिनिममेंच की काफ़ इंपोटेंट होते हैं हम लोग इग्नोर कर देते हैं बट इसार ओल्सों इंपोटेंट तो दी आंसर इस थर्टी यह ठीक है और नाओ 86 हो कन अमेंड दे प्रोविशन उप स्रीजिंशिप उफ इंडिया ओफ कोर्स पार्लियमेंट आपको पता है कॉंसा आर्टिकल यह पावर देता है आर्टिकल 11 नाओ आता है 87 वाट कैन भी मैक्सिम नंबर ओफ मिनिस्टर्स इन दी गवर्रमेंट इस बेसिकली 50 परसेंट ओफ टोटल मेंबर्शिप ठीक है नाओ आता है 88 हाओ मनी लेंग्वजिज आर द आपको पता है कि four new languages add हुई थी तो by which amendment by which constitutional amendment act और उसका year किस year में आया था यह आपके लिए important है और उन लेंग्वजिज का नेम ठीक है अब आता है 89 safeguarding of forest is ensured यह ठीक है ensured by which article of the constitution article 48a अब आप खुद देखो कि कितना depth में जाकर के लोग आपसे questions पूसते हैं इस बेसिकली पीस प्रीवियस यह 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 मैं सब्सक्राइब आपको मिल जाएगा ठीक है कि दशोर्स ओफ दा लो ओफ इंडिया इज क्या है बिसिकली प्रीवियंटर आप इसका लिखा हुआ है हम अधस्थ्यवीश फोफ लो ओफ इंडिया प्रीवियंटर में बेसे के लिखागे कहां से लिए गया है पट आक्षु़ली क्या है इस constitution और preamble में क्या लिखा गया है basically by the people of India जो अगर यह पूछ लें कि constitution अपनी power कहां से derive करता है यह शक्तिया people of इंडिया भारत के नागरी ठीक है फिर आता है 91 rule of basic structure का वाया था केश्वनन्द भारतिया case में ठीक 92 कहता है which article provide the parliament the power to amend the constitution 368 बहुत important ठीक है इस पर star बना लो याद होना चाहिए आपके आपसे majority पोच सकते हैं कि भाइव वट मेजोरेटी 93 no money bill can be introduced in the legislative assembly of the state except on the recommendation of किसके recommendation mandatory होती है it is the governor ठीक है governor of the state और जब यहां पर इस यहां पर आजाता पार्लियमेंट तो फिर किसकी mandatory हो जाती फिर जाती प्रेसिदेंट की ठीक है इस तरीके से आप यह देखो कि लोग स्टेटमेंट बेस्टेंट आपसे पूस्ते हैं ठीक है डियो में स्टेटमेंट बेस्टेंट काफी पूचे जाते हैं तो आपको वेल पिपेर्ड रहना है स्टेटमेंट बेस्टेंट के लिए माइंड सेट और आदत डाल करके जाओ ठीक है आप मेरे को बता हो कि is this condition true that he must be a member of Rajya Sabha ऐसा तो नहीं है second he is elected by member of both house of the parliament and the state legislative assembly क्या state legislative assembly का कोई रोल होता है है ऐसा भी नहीं है देन आता है इस प्रेसिदेंट रिजाइन ओर डाई दन्द वीज वीपी सर्फ एस प्रेसिदेंट ये ठीक है ही इस को पता है नए हमारे वाइस प्रेसिदेंट इलेक्ट हो एं निव इसी निकल रहा है सोरी निव वाइस प्रेसिदेंट बैसिकली इलेक्ट हुए तो आपको नेम पता होना चाहिए और उनका नंबर की विच नंबर कौन से नंबर के हैं तेहरा चोधा पंद्राइस तरीक से ठीक है नहीं आता है 95 दी सी एजी ओफ इंडिया इस अपोइंटेड बाई दी प्रैम प्रेसिडेंट ओफ इंडिया ठीक है आपको पता होना चाहिए नेम की हूँ इस अवर सी एजी बहुत इंपोर्टेंट ओफिस है और सी एजी का रिमूवल कैसे होता यह भी आपको पता होना चाहिए क्या मेजोरिटी रिक्वाइड होती है और इनका जो स्थान है वो किसके क्वल दिया गया सुप्रेम कोट की इसके बराबर प्रिसिडेंट्स ही ओडर ओफ प्रिसिडेंट्स में तो फूम्सल ऑफ मिनिस्ट्र क्लेक्टिव रिस्पोंसिबल काफी बच्चे पार्लियमेंट मांक कराते हैं बड़ दी राइट आंसर इस लोगसबा अगर यहां पर एक आंसर होता पार्लियमेंट तो पार्लियमेंट पर मार्क नहीं करना है लोग सभावे मार्क करना है और लेट सपोज लोग सभा होता ही नहीं और राजी सभावी नहीं होता सिर्फ पार्लियमेंट होता एक होता प्रेसिडेंट एक होता लेट सपोज वाइस प्रेसिडेंट एक होता पार्लियमेंट और एक होता let us suppose governor उस case में Parliament हो जाता है क्योंकि हमें क्या चुनना होता है most suitable answer out of the given ठीक है जो यही तो beauty objective type questions के ठीक है the DPSP has been given in the constitution in part fourth तो आपको सारे parts याद करने कि जैसे for example आपसे पूछ लो comment में बताना कि election commission के बारे में किस पार्ट के अंदर हमको दिया गया ठीक है यह आपको बताना है comment में ठीक देखते हैं आप मेंसे कितने बच्चों की तयारी अच्छी चल रही है नाव कमिंगों टू 98 मिटेश टेट है थी मेंग से अंबर ओफ मेंबर इंदा लोकसभा अगें आप खुद ही बताएए इसको आप अराम से बता सकते हो उत्तर प्रदेश इसलिए तो इतना जोश रहता है कि यूपी जीत लिया माना जाता है कि उसने केंद्र जीत लिया तो हमारा प्यारा उत्तर प्रदेश रहे हूं तो मुझे तो प्यारा ही लगता है ठीक है 99 दा इंडियन कॉंस्टिटूशन प्रोवाइट्स फोरा यूनियन उफ स्टेट्स कहां पर अर्टिकल वन इंडिया डट इस भारत अब आते हैं हंड्रेट वट इस दा मिनिमम एज प्रिस्क्राइब तो बिकम दा मैंबर ऑफ द लोग सबाग 25 ठीक है जी इसी तरीके से हमने पार्ट टू के अंदर कितने क्वेस्टिन कवर किये 50 मो है व्य मO हमने टोटल अपने अंडियर Ceopal अब तक कवर कर लिए पार्ट वन और पार्ट टू दोनों में मिला करके ठीक है जी पार्ट वन और पार्ट तो आपको पार्ट वन का लिंख नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जायगा वहां से चेक कर लीजिए और अगर आ need your support भाई आप लोग अपने support दिखाया करो and चैनल को subscribe जरूर किया करो जिससे हमें motivation मिले इस तरीके से और अच्छे अच्छी वीडियोस बनाने का ठीक है इसी तरीके से चैनल को देखते रहें तयारी करते रहें हम मिलेंगे आप से next वीडियो में जब तक के लिए अच्छा बाबाई थैंक यू टेक के अच्छी अच्छी नहीं कुछ भी नहीं कुछ ली